नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम इस वीडियो में 3 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, हाल ही में किसने उत्कृष्ट पत्रकारिता के लिए प्रेम भाटिया पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस हैं दीपांकर घोष, कला नारायण स्वामी, विनयकांत या अनंत सिंह। तो दीपांकर घोष जी ने उत्कृष्ट पत्रकारिता के लिए प्रेम भाटिया पुरस्कार जीता है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए दीपांकर घोष सही है। ये इंडियन एक्सप्रेस के रिपोर्टर हैं। इन्होंने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान देश भर में इससे प्रभावित लोगों और इस पर कवरेज करने के लिए इन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने संजीवनी ऐप लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और गुजरात। तो बिहार राज्य ने संजीवनी ऐप लॉन्च किया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। संजीवनी ऐप ये आरोग्य सेतु ऐप की तरह बनाया गया है जो कोविड नाइन्टीन से जागरूक करने और इसके संक्रमण से बचाव करने के लिए काम करता है। बिहार की बात करें तो बिहार की राजधानी पटना है। बिहार के वर्तमान में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं और गवर्नर फागू चौहान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएई में अरब क्षेत्र के पहले परमाणु रिएक्टर ने काम करना शुरू कर दिया है, इसका नाम क्या है? ऑप्शंस हैं बाकारा, बाराका, अल-सिदान या बामरा। तो यूएई में अरब क्षेत्र के पहले परमाणु रिएक्टर का नाम बाराका है, जिसने अभी हाल ही में काम करना शुरू कर दिया है। बाराका का अर्थ होता है आशीर्वाद। यूएई की बात करें तो हाल ही में यूएई ने मार्स मिशन लॉन्च किया था जिसका नाम था होप। यूएई की राजधानी अबू धाबी है। यूएई के प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति खलीफा बिन जायद अल नाहयान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एचपी का प्रबंधक निदेशक नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं केतन पटेल, विनय अवस्थी, प्रवीण सिंह या प्रकाश गोयल। तो टेक प्रमुख एचपी ने केतन पटेल को अपने ग्रेटर इंडिया परिचालन के लिए प्रबंधक निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए केतन पटेल सही है। ये भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका में कंपनी के व्यवसाय से संबंधित कार्यों के लिए नियुक्त हुए हैं। इन्होंने विनय अवस्थी की जगह ली है। एचपी की बात करें तो एचपी की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को हुई थी। एचपी का फुल फॉर्म हेवलेट पैकर्ड है।
एचपी का मुख्यालय कैलिफ़ोर्निया यूएसए में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने वृक्षारोपण अभियान के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के वन विभाग द्वारा आठ जिलों में चलाया गया वृक्षारोपण अभियान, जो 28 जुलाई 2020 को एक घंटे के भीतर 240 स्थानों पर एक साथ रोपाई की गई अधिकांश प्रजातियों के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश सही है। इसमें बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण अभियान में 25 करोड़ पेड़ लगाकर हरियाली युक्त बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बन गई है? ऑप्शंस हैं सऊदी अरामको, एप्पल, रिलायंस या टाटा कॉरपोरेशन। तो यूएई की तेल कंपनी सऊदी अरामको को पीछे छोड़ते हुए एप्पल की सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाली दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी एप्पल सही है। एप्पल का बाजार इस समय एक दशमलव आठ चार ट्रिलियन डॉलर का हो गया है। एप्पल की स्थापना 1 अप्रैल 1976 को हुई थी, जो कैलिफोर्निया यूएसए में है। इसके वर्तमान में सीईओ टिम कुक हैं और फाउंडर स्टीव जॉब्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भूमिगत बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण किया है? ऑप्शंस हैं ईरान, इराक, नॉर्थ कोरिया या पाकिस्तान। तो ईरान के पैरामिलिट्री रिवोल्यूशनरी गार्ड ने 29 जुलाई 2020 को भूमिगत बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च किए। ये एक ड्रिल का हिस्सा माना गया है। इसके द्वारा इन्होंने हारमूज के एक डमी अमेरिकी विमान को लक्षित किया है। तो इसमें ऑप्शन ए सही है। ईरान की बात करें तो ईरान की राजधानी तेहरान है। ईरान के वर्तमान में राष्ट्रपति हसन रूहानी हैं और ईरान में ईरानी रियाल रुपया मुद्रा यूज़ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे उत्तराखंड का नया मुख्य सचिव बनाया गया है? ऑप्शंस हैं अरुण कुमार, ओम प्रकाश, रविंद्र तलवार या विकास सागर। तो ओम प्रकाश को उत्तराखंड का नया मुख्य सचिव बनाया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी ओम प्रकाश सही है। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड की राजधानी देहरादून और गैरसैंण है। उत्तराखंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं और गवर्नर बेबी रानी मौर्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2020 राष्ट्रीय खेल पुरस्कार विजेता चयन समिति में किस बल्लेबाज को शामिल किया गया है? ऑप्शंस हैं वीरेंद्र सहवाग, सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली या राहुल द्रविड़। तो वीरेंद्र सहवाग को हाल ही में 2020 राष्ट्रीय खेल पुरस्कार विजेता चयन समिति में शामिल किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए वीरेंद्र सहवाग सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व रेंजर दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 28 जुलाई, 29 जुलाई, 30 जुलाई या 31 जुलाई। तो हर वर्ष विश्व रेंजर दिवस 31 जुलाई को मनाया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी 31 जुलाई सही है। ये दिवस समर्पण और रेंजर्स द्वारा दुनिया भर में किए गए कार्यों के सम्मान देने के लिए मनाया जाता है। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.